Hello friends, welcome back to my YouTube channel super classes. Friends, आज हम लोग polytechnic semester exam civil civil sector से MCQ क्वेश्चन के आरएमबी आरएमबी टॉपिक से यानी कि लेसन नंबर सिक्स आरएमबी से यानी रिपेयर से टॉप फोर्टीन क्वेश्चन है, चालीस क्वेश्चन को कवर करेंगे इस वीडियो में। फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, बहुत ही लाजवाब वीडियो होने वाली है पॉलिटेक्निक सेमेस्टर एग्जाम के लिए। चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए क्वेश्चन पर आते हैं और आपको वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, थोड़ा भी पसंद आती है तो। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। पहला क्वेश्चन है, पीएससी को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पूर्व प्रबलित कंक्रीट को कहा जाता है, ठीक ना। पूर्व प्रबलित कंक्रीट को पीएससी कहा जाता है, यह उसका पूरा नाम होता है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। देखिए, पहले ऑप्शन में दे रखा है, आप थोड़ा सा इसमें डॉट लाइन रखा है, इसका मतलब इसी ऑप्शन में आपको फिलअप करना है। का उपयोग पतली, कठोर तथा मजबूत सतह बनाने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर फेरो सीमेंट। जी हाँ दोस्त, आप सही सुन रहे हैं, फेरो सीमेंट इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन क्या है, पीएससी में संपीड़न के लिए उच्च सामर्थ्य कंडरों में सॉरी उच्च सामर्थ्य कंडरों का उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तनावीय। ठीक है फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा, सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है सिविल सेमेस्टर एग्जाम के लिए। तो फ्रेंड्स, आप सभी क्वेश्चन को रट जाइएगा, क्योंकि आपके सारे क्वेश्चन MCQ आने वाले हैं और आप पेपर आपका जो है ऑनलाइन बेस्ड होने वाला है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन क्या है, आरसीसी संरचनाओं में तनाव क्षेत्र, इसमें देखिए बीच में डॉट लाइन दिया, भाग में होता है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है चौथे का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जो कि ये है, देखिए तनाव क्षेत्र नीचे भाग में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन था। उसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, आरसीसी को विकसित तथा प्रथम बार डॉट लाइन ने उपयोग किया था। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फ्रेको फ्रेकियोस केगनेट नाम के वैज्ञानिक ने किया था। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, फेरो सीमेंटिंग की कितनी विधियां उपस्थित हैं? तो फेरो सीमेंटिंग की जो है तीन विधियां होती हैं, ये आप याद रखिएगा। फेरो सीमेंटिंग की कितनी विधियां उपस्थित होती हैं, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है तीन। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, किस बीम में इस्पात की तनाव सामर्थ्य इस्पात तथा कंक्रीट की संयुक्त समय से अधिक होती है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर है ऑप्शन नंबर अति प्रबलता, सॉरी अति प्रबल, अति प्रबलित। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पीएससी में आधार का कसाव को निम्न भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सॉरी ऑप्शन नंबर बी दो हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, निम्न में से कौन सा फेरो कंक्रीट का गुण है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कम, सॉरी ये देखिए यहाँ से आपको मैं थोड़ा सा कवर करता हूँ, कम प्रति यूनिट क्षमता वाले। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर कम प्रति यूनिट क्षमता वाले। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सफ़ेदों में गोंद को कितने घंटे पहले घोला जाता है? सफ़ेदों में गोंद को कितने घंटे पहले घोला जाता है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 24 घंटे पहले। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पहला ही डॉट लाइन दिया है, इसी डॉट लाइन में आपको आंसर फिलअप करना है। पेंट की सस्ती किस्म है, पेंट की सस्ती किस्म जो है ये ऑप्शन नंबर सी डिस्ट डिस्टेम्पर होता है, ये आपको याद रखना है डिस्टेम्पर, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक पेंट के मुख्य रूप से ऑप्शन दिया इसमें देखिए भरना इसमें पदार्थ होते हैं। एक पेंट के मुख्य रूप से ऑप्शन दिया इसको भरना, इसके ऑप्शन होंगे सिक्स। जी हाँ दोस्त, ऑप्शन नंबर डी की ओर इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सूर्य की उपस्थिति में पेंट में उपस्थित किस तत्व को नुकसान पहुंचता है? तो इसका जो राइट आंसर है option number B, bituminous, जो कि ऑप्शन नंबर बी में मिल रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, सूर्य की उपस्थिति में पेंट में उपस्थित किस तत्व को नुकसान पहुंचता है? बिटुमिनस। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पुती हुई सतह पर चमकीले चकत्तों को कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ब्लास्टिंग कहा जाता है, सॉरी ब्लास्टिंग। ये देखिए आपका चौथा आंसर ऑप्शन नंबर डी मिल रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से कौन सा रंग भूरे रंग के लिए अनिवार्य है? तो भूरे रंग के लिए अनिवार्य रंग यह है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गहरे भूरे रंग का। ठीक है, ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, अगला है पेंट के भराव घटक का कार्य है। इस क्वेश्चन का right answer option number B, paint में भराव घटक का कार्य है लागत कम करना। ठीक है फ्रेंड्स, जो इन्वेस्टमेंट है वह कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, पेंट की सतह पर साबुनीकरण की उपस्थिति के कारण होता है। अब नीचे आपको ऑप्शन दिखाते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है सत्रहवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, साबुन के धब्बे। ठीक है फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग आपको लेकर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए अठारहवां है, निम्न में से कौन सा आधार का उदाहरण नहीं है? क्वेश्चन नंबर अठारह का, इस क्वेश्चन का जो right answer option number B हो जाएगा, कोबाल्ट, जिसकी प्रतीक होता है सीओ। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो आंसर अगर पेपर में दे भी सकता है, कोबाल्ट की जगह सीओ भी लिखे रहेगा तो भी उसी को हम राइट आंसर ट्रिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है देखिए फ्रेंड्स, उन्नीसवां, निम्न में से कौन सा पदार्थ पेंट के लिए पॉलीस्टाइरीन का आधार प्रदान करता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पायसन। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका दिखाना है पायसन, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर क्या दे रखा है, कौन सा प्रभाव पेंट की मोटी परत के द्वारा स्पष्ट होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सीकन। ये जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, सीकन नाम।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कंक्रीट में हवा के प्रभाव में बढ़ोतरी करता है। इसमें आपको बीच में देखिए डॉट लाइन दे रखा है, इसी में आपको आंसर के हिसाब से फिलअप करना है। तो इक्कीसवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कार्य क्षमता भरना था। कंक्रीट में कार्य क्षमता हवा के प्रभाव में बढ़ बढ़ोतरी करता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत लाजवाब क्वेश्चन है, आपके ऑनलाइन बेस्ड एग्जाम के लिए परफेक्ट है, इसलिए आप सारे क्वेश्चन को स्किप ना करें, बिल्कुल भी कोई क्वेश्चन स्किप नहीं, जरा सा आपका थोड़ा सा समय लेंगे हम, पूरा क्वेश्चन चालीस क्वेश्चन जल्द से जल्द आपको करा दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए बाईसवां क्या है कि नमी वाले वातावरण की अपेक्षा शुष्क वातावरण में कंक्रीट की क्षमता, बीच में देखिए डॉट लाइन्स दिया है, प्रतिशत में घटती है। तो इसमें जो भी आंसर देना प्रतिशत में दिया दिया है। देखिए इस बात को थोड़ा ध्यान रखेंगे क्योंकि ऑप्शन को ऑप्शनली बेस्ड क्वेश्चन को हम सबसे पहले क्वेश्चन को ढंग से पढ़ते हैं, इसके बाद आंसर रिप्लाई करते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है सिक्सटी सिक्सटी परसेंट यानी कि साठ परसेंट जो होता है ये याद की। अगर कहीं परसेंटेज में ना दिया हो तो इस तरह से इसका आंसर गलत माना जाएगा। ठीक है, और अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सत्ताईसवां है, ठंडे स्थानों पर कंक्रीट रखने पर उसकी क्षमता के साथ हो जाती है, ऑप्शन नंबर सी अधिक। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और आपको बता दें एक छोटी सी जानकारी है कि पॉलिटेक्निक सेमेस्टर और polytechnic I I R T entrance exam के किसी भी अपडेट के लिए हमारे चैनल super classes से आप जुड़ सकते हैं, पल पल की अपडेट आपको मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए चौबीसवां क्वेश्चन क्या आपको दिखाई दे रहा है, रखने से पहले कंक्रीट की सतह होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गीली। ठीक है, रखने से पहले कंक्रीट की जो सतह होती है थोड़ी सी उसमें नमी होनी चाहिए, यानी कि गीली होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, सतह के गीलेपन में शुष्क अंतराल को कहते हैं। पच्चीसवें क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दरारे कहते हैं। सतह के गीलेपन में शुष्क अंतरालों को हम लोग दरारे कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पानी के बहाव को डैम दिया है प्रूफिंग रोकता है। बीच में देखिए डैश दिया है, डॉट डॉट लाइन, इसी में आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है इसमें फिलअप करना है। तो छब्बीसवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी नहीं, पानी के बहाव बहाव को डैम प्रूफिंग नहीं रोकता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, रासायनिक रूप में डाला गया फिल्टर कंक्रीट के जमने में उत्पन्न करता है। बीच में भी इसमें भी ऑप्शन के हिसाब में हिसाब से आपको फिलअप करना है। तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का भी right answer option number C हो जाएगा। देखिए एसिलरेट, ठीक है, एसिलरेट इसमें बना, रासायनिक रूप से डाला गया कंक्रीट जमने में एसिलरेट उत्पन्न करता है। आप एसिलरेट को समझते ही होंगे। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक रूप में डाला गया फिल्टर कार्य क्षमता में लाता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number C सुधार लाता है, ये आपको देखना है। ठीक है फ्रेंड्स, सुधार लाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पूर्णवास क्या पूर्णवास क्या परेशानी है, पूर्णवास क्या परेशानी है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर अनोखी, एक अनोखी परेशानी का नाम है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, slab panel slab panel concrete की संरचना की मरम्मत किस प्रकार की जा सकती है? तो इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, बाहरी बंद। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत लाजवाब क्वेश्चन है, बिल्कुल भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना। किसी भी प्रकार के क्वेश्चन में अगर आपको कोई भी और इंक्रीज आपको मतलब करना है अपने नॉलेज को, थोड़ा सा आप कमेंट सेशन में अपनी राय जरूर दीजिएगा, आपको उस पर विस्तृत जानकारी मिल सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, चूँकि आपका क्वेश्चन पेपर जो है ऑनलाइन बेस्ड होगा और MCQ क्वेश्चन होगा, यानी कि आपको सभी क्वेश्चन ऑप्शनली होंगे, इसलिए जो है ऑप्शनली क्वेश्चन को आधार बनाया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए इकतीसवां क्या है, संरचना का प्रभाव कितने प्रकार का होता है? तो इसका राइट आंसर है option number B C, sorry option number C हो जाएगा, दो प्रकार का। संरचना का जो प्रभाव है दो प्रकार का होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है बत्तीसवां, प्रिस्ट्रेट्स ठोस संरचना दृश्य चिन्हों की परेशानी डॉट डॉट के रूप में दर्शाती है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन है ये, सॉरी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सतही दरारें। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, निरीक्षण के लिए प्रयोग किए जाने वाला संयंत्र है। इसका राइट आंसर है स्ट्रेन गेज। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, स्ट्रेन गेज। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पैकोमीटर के द्वारा डॉट डॉट निर्धारित किया जाता है। पैकोमीटर, जी हाँ आप सही सुन रहे हैं, पैकोमीटर जो होता है इस्पात के शुद्धिकरण से रिलेटेड है। इसका जो राइट फिलअप करना है आपको, पैकोमीटर के द्वारा इस्पात के शुद्धिकरण यानी कि प्रिपरेशन के लिए किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखिए क्या, लगभग एक मीटर चौड़ी निष्क्रिय दरारों के मामले में किसका उपयोग करना अधिक किफ़ायती है? ठीक है फ्रेंड्स, पैंतीसवें क्वेश्चन का जो right answer option number B grouting. ठीक है, सही सुना आपने, ग्राउटिंग। लगभग एक मीटर चौड़ी निष्क्रिय दरारों के मामले में किसका उपयोग करना अधिक किफ़ायती है? तो ग्राउटिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीसवें क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं, किसी दी हुई स्थिति में उनका उपयुक्तता के आधार पर कितनी समुद्री भूमि का उपयोग किया जाता है? छत्तीसवें क्वेश्चन का तो जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, थ्री सिलेंट। थ्री सिलेंट यानी किसी दी हुई स्थिति में उनकी उपयुक्तता के आधार पर कितनी समुद्री भूमि का उपयोग किया जा सक किया जाता है? तो तीन सिलेंट। ठीक है, थ्री सिलेंट। इस अगला क्वेश्चन क्या है, नुकसान के वर्गीकरण में कितने प्रकार के नुकसान उपस्थित हैं? नुकसान के वर्गीकरण में कितने प्रकार के नुकसान हैं? तो इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, तीन प्रकार के। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपके स्क्रीन पर है, यदि पुरोहित की हानि यदि पुरोहित की हानि अत्यधिक हो तो तन्यता में दरारें पड़ जाती है, तो कौन सी विधि अपनानी चाहिए? इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, प्री लोडिंग विधि। ठीक है फ्रेंड्स, अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर प्री लोडिंग विधि। एक बार मैं फिर से क्वेश्चन को पढ़ लेता हूँ। यदि पुरोहित की हानि अत्यधिक हो तो तन्यता में दरारें पड़ जाती है, तो कौन सी विधि अपनानी चाहिए? इसके इसका राइट आंसर है प्री लोडिंग विधि। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कई कारणों से संरचना के पुनर्वास दायित्व की आवश्यकता हो सकती है, सही कारण चुने। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन में वातावरणीय प्रभाव, इफेक्ट ऑफ आपका हो जाता है वातावरण। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, सबसे लास्ट क्वेश्चन है इस आज का और बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। विभिन्न प्रकार के प्रेस्ट्रेंड कंक्रीट संरचनाओं को एक फिट और सेवा योग्य स्थिति में बनाए रखना किसका प्रारंभ प्राथमिक कार्य है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रख रखाव करने वाले इंजीनियर का। ठीक है फ्रेंड्स, ये वाला आपका राइट आंसर है। फ्रेंड्स आज के सेशन में आपको टॉप टोन सॉरी टॉप फोर्टी क्वेश्चन कराए गए। आपको सेशन कैसा लगा? बिल्कुल भी वीडियो को स्किप अगर आप नहीं किए हैं तो मुझे लगता है कि सेशन आपको बहुत ही लाजवाब लगा होगा। क्वेश्चन आपके कैसे लगे कमेंट सेशन में अपनी राय जरूर दें। और फ्रेंड्स हाँ, वीडियो को लाइक शेयर करने के बाद अगर चैनल पर आपको लगे इसी प्रकार की और वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिए। धन्यवाद। Thank you for watching this video.